खबर है उत्तराखंट के लकसर से जहां पर उत्तराखंट के हरिद्वार लकसर में देश के अन्य कई प्रदेशों से मजदूर आ रहे हैं लकसर में इस समय 400 सेकंट ज्यादा प्रवासी मजदूर मौजूद है जिनके खाने पीने का बंदोबस्त स्वयम से वी संस्थाएं उठा रही है अपने आप में बड़ी बात है कि उत्तराखंट की सभी सीमाए सील होने के बाद भी दूसरे प्रदेशों से प्रवासी मजदूर उत्तराखंग में घुसने में इतनी बड़ी तादाद में काम्याब हो रहे हैं। मजदूर उत्तराखंग की सीनाओं में प्रवेश कर रहे हैं। यह सभी लोग यहां सुरक्षित हैं सबकी स्कैनिंग कराई जा रही है। दक्सर से गोपाल सेनी की रिपोर्ट। इसलिए कुछ लोग कहीं कहीं से फिल्फरेज कर सकते हैं। लेकिन यह हमारी सफलता है कि वे अंतता उत्तराखंड के किसी भी कौने में कहीं ने कहीं फिल्टर हो जा रहे हैं। यही हम कर सकते हैं कि अपने इसतर पर अपना सरूत बेस्ट परफरमेंस दें। और उन लोगों को कहीं भी इधर उधर मूब ना करने दें। कि अगर वह मूब करते हैं तो लोगडाउन का हमारा मूल परपज फेल हो जाए। इस दिए कोशिश हमारी यही है कि सब लोगों को स्टेबल किया जाए। मूब्मेंट के लिए रोमिंग के लिए फ्री न छोड़ा जाए। एक और अपील भी है ऐसे सभी लोगों से जो अपने घरों से निकल गए हैं और जो पैदल यहां से महां मूब कर रहे हैं। वो इंतजार करें विभिन्य राज्य सरकारों के मध्य पारस पर एक संबाद बना हुआ है। समन्वे से कंट्रोल और रिगूलेटेड वे में उन्हें उनके घर पहुँचाने की प्रक्रिया वरतमान में प्रचलीत है। सबर रखें और निश्चित रूप से वो अपने गंतावे पर सुरक्षित पहुचेंगे। बिविन्य राज्य सरकारें अलग अलग अस्तर से एटराखंड से अधार खनतार खार ओचर्शित रूप से झालत में उनके प्रचलीत है। लगन सब ही अपनिमन पर सुरक्षित पहुचेंगे। इस बाता पुरा बहुरू साइज